है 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 लो अधन बेटा हमने लास्ट लेक्चर में क्या इस साइट किया था जो आपने इंडिविजयूल और डिस्क्रीट शिरीच में करा दिया था और उस पूश्चन को रिवाइस कर लेना रैक्टिस में एक से मैं पर्फैक्ट जिसने रिवाइस कही बात जिस्ने नहीं कि और अच्छी बात चैंशन जू लेनी है एक डिस्क्रीट सीरिस का करा दू मैं आज क्योंकि बच्चे कह रहे हैं भही आप एक करा दो बेटा जैसे आप कहते हैं तो वैसा कर लेते हैं हमें कोश्चन कर लेते हैं फिर कॉंटेनियू सीरिस करेंगे और मोड को अलविदा करेंग हम कौन सा कर रहे हैं 11th class तो करते हैं बड़े आराम से इलस्ट्रेशन को नियू में 297 बहुत बढ़ी अलीशा नियू में बच्चे कह रहे हैं 297 अब दिक्कत की पता क्या बात आ जाती है इसमें भी ना अलग-अलग अडिशन होते हैं किसे अडिशन में एक पेज ऊपर नह पेज नंबर 297 नियू बुक में और जिस बुक में हमने देखा है उसमें 293 है चाहिए पेटा नेचे कर लें जार अपने फाइल 297 ही है बहुत बढ़ी है दिखाता हूं एक सेट पोजिशन बेटा चलो बेटा ही कर लेते हैं इलस्ट्रेशन है है तो नाइंटी सेवे हैं कली कर आया था यह देखो कली यह वाला कोश्य नहीं करा रख है आज इसके आगे करना है देखो मैंने क्या आथा बेटा दो टेबल बनते हैं एक तो कौन सा बनता है ग्रूपिंग और एक बनता है एनलिसिस पहले ग्रूपिंग जल्दवाजी कुछ नहीं बड़े अराम से करेंगे भाईया हम आपके साथ हैं घबराना मत ओके बेटा मुझे बताते रहे ना पहले एक्स लिखो सेविन से लेके सेविन टेन तक कॉंटिन सेविन एट नाइन टैन इलेवन ट्वेल थर्टेन फॉर्टेन फिफ्टेन सिक्स्टेन और सेवन टेन ओके भाईया एफ लिखो इस हमें इसके इलाववा भीस सब्ा पूस को और लेटा कितने इंग्वा छिसमें को लगोलाने को ओको ईतक nessa now क्लुन से और एक तो दिए रक्खा रोता है फिर्स कोला मिज गिवन हमें आफ़ावा छे बनाने दिस कोलम हिस्विस में फिर्स के इसके इलावा कितने बनाने ऊप Direkt और में पॉइंट बेटा याद भी हो जाएगा आप जितनी प्रैक्टिस करोंगे आपका उतना कॉंफिडेंस बढ़ेगा एक कोलम तो बनाव है बाकी दो कोलम कितनी फिर्क्वेंसे एड करके बनेंगे दो तीन को तीन को अच्छा बहिए ा कोशा में क्वान तबिल स्व थे से थड कैसे बनता है तू प्लस त्री से आ और जो फॉट कॉल्म है यह कैसे बनता है वंट्री चու प्लस त्री औरी 5th column 2 plus 3 plus 4 और 6 3 plus 4 plus 5 अन्नी का आंसर दे रहे हो कि 12 बेटा मुझे तो बच्चे को समझाना होता है अराम से मुझे नहीं पता भी क्या अंसर आएगा जब मैं समझांगा तो बड़े आराम-अराम से समझांगा आपने घर लिया तो अच्छे बात है फिलाल 12 करके 2 2 plus 3 5, 6 plus 12 18, 44 32 और 5 plus 3 8, 2 plus 3 फिर क्वेंसे फस्स कोलम को छोड़ दो, ये दो दो को एड़ करो फिर, ये लो बेटा, ये लो, ये लो, 3 plus 6 9, अराम से, 12 plus 20 32, 24 plus 25 49, 7 plus 5 12, 3 plus 1 4, सही है बेटा, चेक कर लो बेटा, सारे की सारे बच्चे, अगर कुछ गड़वड हो, तो सही कर लो, फिर 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, इसमें पता बेटा, गड़वड होने के चांसे से जल्द बाजे, कि सही से एड़ नहीं करा, कोलम में एड़ करने वाली अमाउट गलत ले लिए, केशव एंसर बता रहा है, भूमी आपका भी ओगया, ग्रेट सक्सेस, बहुत बढ़िया, 1, 2, 3, 6, 6, 3, 9, 2, 11, मैं आपको सही बता हूँ, मेरे पे तो जिस तरीके से मेरे पे फाइल है, मेरे तो यह दिख जाती है, तो मेरे तो बहुत एजी हो जाता है, मैं तो सिधा यहा कि आप कैसे, क्योंकि इसमें ना सारा खेल है धियान से देखने का, आखे कितनी तेज़ है राम से यह देखो, 25, 7, 5, 3, 37, और आखी के दो पेर इनी बनेंगे, बन टू-3 क्या कोड़ी, फिर 2, 3, 4 आजाओ, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 6, 9, 9, 12, 29, 20, 24, 44, 44, 45, 69, और आखी में, 7, 3, 10, 10, 10, 5, 15, बेटा यह देखो, क्या सबका ग्रूप इन टेबल सही बनें, फिर 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, और यह आखी में भी आजाएगा, हां भी आजाएगा, देखो, 3, 4, 5, करो बेटा, 3, 4, 5, 6, 12, 20, कितना हाजाएगा, 12, 20, बोलो, बोलो, 32, 36, 38, मजाग भाहिया, मजाग, जो भी सोर बाहर है, 49, 7, 56, और लास में, गलत कुने होगा, एक सकेट, सही है, पांस तीने, पांच हो तीन, आठ और एक नू, लो बेटा, इस इस ग्रूप इन खेबल, बेटा, जल्दी बताओ, किसी होई दिक्कत है, क्या, क्योंकि बेटा जिसे आता है, उसमें तुम्हें पता कोई दिक्कत ही निया, में तो हम उसी के लिए तो करा रहा हूं, जिसे कोई दिक्कत हो सकती है, जतिन नो भाहिया, अब आ गया समझ, अलीशा, ऐसे हो सकते है, हमारे होते समझना है, कैसी-कैसी बाते करते हो, यशिता, डन, हां, सारे कि बच्चे कम सकम, ये मेरे के सकतने क्राशा के सामने ही हमां सकति हो, इसाल हो आई फुछ यह कहता हूं लेकिन पैटा इसा रिह कहता हूं, कहता ना। कुछ आइडिया लग पारता ओन लाइन में ना तुम्हारी शक्ले दिखती ना कुछ पता चल पारता तो बेटा मुझे बता दिया करो अब फिलाल एनलेसिस टेविल बना रहे हैं एनलेसिस टेविल में एक तो क्या बनाने कोलम वन टू थ्री फोर फाइफ और शिक्स और एक ह सब्सक्राम से बीटा काफी लंबर टेविल बनेगा सेविन एट नाइन टेन इलेविन ट्वेल थर्टीन फॉर्टीन फिफ्टीन शिक्सिन सेवंटीन यहां पे ना मिक्स एंसर आ रहे कोई बच्चा कह रहा है बारा एंसर कोई कह रहे ते रहे मतलब आपने गड़बड कर होगी कुछ नहीं कैलकूलेशन करते हैं बट धियान धियान से देखने नहीं तो इतना पते हैं यहां पे एक लाइन भी लिखता है आइटमस कंटेनिंग मैक्सिमम फिर्क्वेंस से लिख लेना आपने मैं मैं तो मुद्दे की बाद बेटा बताओ फर्स्ट कोलम में फर्स् एक रैट की से मिल रहा है थर्टेन को ऑके बहिए सैकनड कोलम पर आओ भाई यह से फॉर्टिफोर और वो किसे प्लस करकर के आया है वह वह फ्लस करके आया था वीस और चोविस मतलब 11 और 12 किसे राइट मिल जाएगा 11 और 12 को पिर बेटा अगला थर्ड कोलम देखो थर्ड कोलम में हाइस कौन सा है 49 वह 2425 को एड करके आया था मतलब 12 और 12 को एक तेरा को थर्ड कोलम में 12 को और 13 को बाकि मुझे जो बच्चे अंसर भीज रहे हैं बहुत अच्छे बात है मैं बाद में सब का बताऊंगा किस-किस ने अंसर बेजा और उसके बाद थर्ड कोलम के बा किरें और 56 कि से अट करके आया 12 और 20 और 24 मतलब 10 ग्यारा बारा कि दस ग्यारा और बारा कि उसके बाद फिफ्ट कोलम में हैस कि एबटा 69 वह किसे अटिकर कैं याद करकी था उप्या बहिया बहिया एक सेट शुबंइस फट्चिस पक्का हां भीया कि 11 12 13 ग्यारा बारा तेर और आखरी 6 कोलम में क्या है 56 जोगी किसे एडिकर क्या रहा है 24, 25, 7 मतलब 12, 13, 14 12, 13, 14 देखो गई 10 को मिले 1 राइट 11 को मिले 3 12 को मिले 5 13 को मिले 3 14 को मिले 1 तो सिंपल सी बात है मोड गया हो जाएगा 12 तो दिस इस दांसर दिस इस कॉश्चन ओन ग्रोपे चार मिले तेरा को सुरी बेटा 13 को चार मिले हैं यही देख रहा था हमारे बच्चे कितने ध्यान से देख रहे हैं खाली एक बच्चे नहीं अबज़र्फ करा भाईया मैंने ड्रेट टिक लगा दिये यह नहीं दिखाया जिनको आधा करना होता है उन पर टिक लगा दिया कैल्कुलेशन सही थे मैं समझ गया आप कहरो मैंने अनलीसिस टेविल ने बनाई और अनलीसिस टेविल की जगा ग्रूपिं टेविल में ही लेफ्ट पर टिक लगा तो बेटा वैसे भी कर सकते हो बही आप पता कैसे चलेगा कि इंस्पेक्शन यूज करना है या ग्रूपिंग गूशन बेटा रह बोली दिया तो कोई बात की नहीं है या अनिका दूसरा केस जब हमें ग्रूपिंग लगाना पड़ेगा जब मेरी मजबूरी बन जाएगी मैं चाहते भी इंस्पेक्शन से नहीं कर पाऊंगा अनिका अगर आपने लास्ट वीडियो धियान से देखियो तो मैंने बताया थ तो चाहते भी में किसे अंसर नहीं सकता बेटा इंस्पेक्शन से तो मुझे तब भी क्या लगाना पड़ेगा बेटा ग्रूपिंग ठीक है अनिका और एक जब वो स्पेसिफिकली क्याई दे कि कौन सा करना है ग्रूपिंग करना है अगर छे माक्स को कोश्चन आया और वो कुछ मैंशन नहीं हो तो हम इंस्पेक्शन लगा सकते हैं तो शार बेटा बिलकुल लगा सकते हो लेकिन मैं आपको बता दू बेटा आपके टीचे छे नंबर इतने इसली नहीं दे सकते मौड में वहां को ग्रूपिंग ही कहेंगे वह लिखकी देंगे ग्रूपिंग तो है तो अगर हमें इसमें इंस्पेक्शन लगाते हैं तो तेरह आता है और गूपिंग से अंसर बारा आया तो फिर ऐसा क्यों बेटा अंजिका लास लेक्चर में डिसकर्स किया था अंसर अलग-अलग मेथट से अलग-अलग आते हैं इसलिए मोड में ऐसा है कि अलग-अलग मेथट से अलग अंसर आ सकते कोई रिक्कत नहीं है पेपर में बताएगा कि इंस्पेक्शन से करने हैं फिलाल के लिए हमारी अब कॉंटिन्यू से का नाम के लिखो फिर्क्वेंट से डिस्ट्रिबूशन सीरीज और उसमें दो में जैसे दे में कि दिस्ट्रे शी्रिस में भी दो थे ने इंस्पेक्शनल गूरूप सेमट्रीयाश scout जी जिसे displacement distribution से कहतना है लिखो क्विथा दो बन ऊपर इस इंस्पेक्शन मन जूपन बस यह लिखना है इंस्पेक्शन में और पहले inspection method का formula लिखो question से सम्झाओंगा पुरा यह लिखो आराम से कि क्या formula है जैड इस एक्वल टू एल बन प्लस एफ बन माइनस एफ जीरो अपॉन टू एफ बन माइनस एफ जीरो माइनस एफ तो लिखो बिटा इसे सिरा question कि तो समझेने से यह inspection method है grouping method में यह लगे गाई और वह बढ़िया question बनेगा grouping वाला तो खैए अभी inspection पहले भाई यह mcq में आएंगे paper में भूमी बेटा ये वाला chapter mcq में आएगा me median mode is covering first term और वह किसमें आएगा mcq में क्या sense है इस बात की कोई sense नहीं है बूमी बेटा लेकिन बेटा क्या करें कोविड में situation ऐसी है आपका mcq एक्जाम इसलिए लेना पड़े रहें cbsc को क्योंकि cbsc को नहीं पता कि भाई साम नौंबर में कहीं थड़ वेव न आए तो बेटा mcq घर से लेना फिर भी सब्सक्राइब बस यह सैंस है इस बात की लोजिकल भी छे माक्स का mcq तुष्याम मैं आपको बताऊं mcq पता कैसे बनेगा तुष्याम अगर छे नंबर का नहीं आएगा लोग आपसे तीन-चार कोशन ये कोशल एक कोशन फ्रेम करेंगे जैसे लें और उसके तीन-चार पार्ट पूछले में जैसे ईक तोondersal क्या है साथ में पूछ लेंगे मोड क्लास कौन सी है साथ में एफ बन पूछ लेंगे तो आपकी पूरी नोलिज चेक कर लेंगे तो इशार बेटा वो सब को कहना चाहूंगा बेटा वो जो कोश्चन बनाएंगे ना तो हां के सिस्टरी के से बनाएंगे कि अगर आपने प्रैक्टिकल सीख ल पूछ फिलाल मजय लूआ जिस तरीके से कोश्चन बने वे वह फ्रेम करो मैं आपके साथ हूं मैं आपको अभी कोश्चन तो बन जाये ना इसकी कैसिस्टरी वाले आजाए वह हम आपके साथ त्यारी कर लेंगे दुखराने की बात नहीं चलो भीया जल्दी से पहले इंस्पेक्शन महरेड़ा कोश्चन करा दो लिखो बेटा कोश्चन के दोरू समझाँगा कोश्चन लिखो नई बुक वाले बता दें बीटा नई बुक वालों की बदद हो जाएगी पेज नंबर 266 है प्राणी जिस पर मैं करा रहा हूं नई बुक वाले बता देंगे बच्चे तो मैं यहां पर क्योंकि बेटा मैं पेज नंबर के साथ लिखके कराता हूं कोश्चन जतीन कहरें 269 नलीशा कह रहे है 270 में पहले तो तुम लड़ लो हां 270 नई बुक में प्राणी में 266 जल्दी से करते हैं कोश्चन क्लास इंटरवल लिखो 10 10 के गैप में 50 तक सी आई जीरो से दस दस से बीस बीस से तीस ओके बेटा जैतीन कोई दिक करती है यह लो बेटा एक क्लास इंटरवल हो गया फिर्कमेंसी लिखो एफ इतना लोलीपॉप कोश्चन है क्या है 25752 25752 मैंने जो फोर्मिलर समझाना है वो सीरह कोश्चन में समझा हूँगा शैद आपको भी 10 क्लास की दुनली दुनली बाते याद आ जाए है विटा इसमें पता सिंपल रोल क्या होते है जो हाइस फिर्कमेंसी होती है उसको हम क्या क्या देते हैं यह ऊपर क्या होते है मोड क्लास और अब फॉर्मिला लिख लो बिटा यह मोड क्लास की जो लो लेमिट है क्या बन जाता है लवन फॉर्मिला लिखों कोस्टें सो बताओ शरम भी नहीं आती बताओ इलेमित क्लास में यह बच्चे को सिखा रहे हैं जैडिज उक्वल टू एलवन प्लस एवण माइनसफ जीरो अपवयवण से लिफटू इंट रहें आए भी मॉड क्लास का डिफरेंश हो और याद है वह यह थेंफ में था यह अपने आपी बंद हो जाता है वन नोट कभी-कभी नराज हो जाता है पता नहीं किस गुस्से में रहता है इस बैस में जाता नराज़गी दिखाता है वन नोट चलते चलते बंद हो गया बेटा बता द्वारा फोलमुल लिखना पड़ेगा हमें इस बात की भी कोई सेंस क्या करें कि द्वारा लिख लेंगे जह लेंगे थोड़ा टू एफ वन माइनस एफ जिरो माइनस एफ टू इंटु आई है विटा कोई दिक्कत तो नहीं सब्कु बड़े प्याज से समझ में आ गया ना एलवन लो लिमिट ओफ बोड क्लास जो कि है 20 कि एफ वन सेविन वे यार क्यों गुस्सा ओर है विटा क्यों अराम से एक सेंट बहुत बढ़िया बिटा अनिकाओ तुशार आपका अंसर आगया मेरे पर एफ वन सेवन एफ टू इस सफएफ और टू इंटु सेविन फॉर्टम मैंनस फाइफ माइनस फाइफ आई क्या है टें बताओ शुरू होने से पहले खतम उन्स उन्स दू अपॉन चोदा माइनस दस इंटू दस बिस पलस दो अपोन चाग इंटू दस कि पच्चिस और खतम बेटा कि अगधे सिस्पेक्शन इस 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 इंस्पेक्शन इस इनस्पेक्शन क्या करो बेटा यह इस बहुत बढ़िया चार-फांच बच्चों का अंसर अब मेरे पेटा सबने लिख लिया बता दिया करू मुझे कि हाँ भीया हो गया यह यह तंजाओ मैं तो माल लेता हूं कि मेरा हो गया तो सबका हो गया कि लिए टैन्स क्लीन एंड क्लेयर क्रिस्टल कि यह भाइया बहुत बढ़िया ग्रूपिंग को करने के लिए फॉर्मिला तो यही लगेगा लेकिन पहले पूरी ग्रूपिंग टेविल लगेगी मैं आपको समझा दूँ वैसे तो कोश्चिन के तुछ समझाऊंगा मैं आपको बता दूँ जब आप ग्रूपिंग मेथेड करोंगे ना पहले जो डिस्क्रीट सिरीज में दो टेविल बनती थी ना एक टेविल तो कौन सी ग्रूपिंग और उसके बाद कौन सी टेविल एनिलिसिस वो इसनुई वनेगी beディ दिस्क्रीट सीरिज में तो एनिलिस टेविल के बाद सीधा क्या आजाता था अंसर निया नियाए निया यहां एनिलिसिस टेविल के बाद एक mode class निकल क्या या लिकिनकल क्या एगी mode class और दुस नोड क्लास में फूट करों फॉर्मूला भाहिया समझ निए पूस्टिन के तो समझाते हैं क्यों घबराते हों एक मेनिक बीट करते हैं रिकनेक्ट करने के बाद बाद कि छुट्टी में है चलो बेटा खेर छोड़ो है यह कोश्चन थोड़ा सा रेंदी है थोड़ा सा जादा नहीं तो आराम से करेंगे हैडिंग आप लिख चुके होंगे हमें मोड करना है किसमें मोड करना है बेटा मोड इन मोड इन कॉंटेनियूस सीरीज और उसमें भी कौन सा मैथर्ड ग्रोपिन बेटा जो इंस्पेक्शन में लगा था वह फॉर्मिल लगेगा लेकिन पहले पूरी टेविल्स बनेंगी इल्रस्ट्रेशन से समझ में आ जाएगा यह जो हमारी कौन सी पेज नंबर पे है है है टो सिख्सिसेवं है नहीं बूक वाले तीन चार पीज आगे से कर लें है है पुस्ट्र नमबर है पहले तो बेटा अराम से स्टीन लिखेंगे 271 नियों भूप पैरे गोट मैं लिखतेता हूँ पहले कोश्चन लिखो बेटा मेरे साथ बढ़े अराम से यह लोग प्रैक्टिस हो गी गुरूप इंटेबल बनाने की पांस पांस के गैप पे लिखो पहले तो यह लोग इटा क्लास इंटरवल लिख लिए फिर्कमेंस से लिखो जल्दी से एक दो दर्स चार दर्स एक दो दर्स चार दर्स ओके भाईया उसके आगे नो दो नो और दो अब समझना बात को दिहां से था और एफ लिख दिया पहले मनेगा ग्रॉपिंग टेबल ग्रॉपिंग टेबल में कितने वो बनते हैं। कोलम छे प्छे भाईया अराम से जल्दबाझी हम बिलकुल नहीं करेंगे जल्दबाजी आराम से ग्रॉप इस फर्सकॉलम second third fourth fifth और sixth second column दो column बनेंगे दो दो गोएड करें कि one two two three और यह one two three one two three two three four और three four five अब पहले one two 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 गोएड करो वैसे छोटा है यह question क्योंकि इसमें फिर्वेंसी कम थी ना है एक दो तीन ऊचर चोगब दस और स्नों अन्नेश कि यह ट्यूजरी टो थ्री टो थ्री कि दस दो बाराइद शार चोगवारा नोद और ग्यारा शलो एक दो तेन बेटा किसी को ना समझाए तो पूछ लेना एक दो दस तो यह कितना हो जेगा तेरह और चाहर दस नो दस यार उनिस तेईस दो तिन चाहर बहुत छोड़ा है तो दो तिन चाहर मैं ऐसी समझा बढ़ा हूँ सोला सोरी बेटा दस नो एकिस दो त्याइस तीन चाहर पांच है बेटा हमारे बैसमें कोई बच्छा जिसने बना लिए पुरा गुरूपिंड तुम बच्चों के लिए अराम स्पीड से करता हो वनना तो हम कर लें कितना जल्दी डर्न अलीशा केश्व बना लिया दिवांश चलो बहुत ही बढ़िया बना लिया डिस इस ग्रूपिंड जल्दी से बनाते हैं एनलीशिस एनलीशिस में कोलम कोलम कितने आनेचे हैं बर्न टू थ्री फोर फाइव और शिक्स और एक साइड क्या लिखनी है क्लास इंटरवल एनलीशिस सेबिल में जैनली हम वहां पर क्य क्या लिखते थे सिंपल आइटम का साइज लिखते थे हैं कितने हैं फांच फांच से गैपन पैथिस थक अरामसे जीरो से पांच पांच से देस दस से 15 15 15 25 25 से टीक सो 20 35 को होग को हो ते हम प्र Means कि 20 25 25 30 35 करते हैं मिटा आराम से काम को पहला कोलम हाइस फिर्पेंसी वह फिर्स कोलम में हाइस जो है आगी ना बात यहां पर हाइस क्या है ए यह टैन भी है और यह टैन भी है और यह टैन भी है एक राइड दस से पंद्रह को एक बीश से पच्चिस को तो इस पूश्चन को तो हमें इंस्पेक्शन से करिन सकते थे यह नहीं ग्रूपिंग से था इस नेक्स में हाइस के है 19 मचा ऐस दस तो नो को एड़ करके आए तो मतलब बीश पंद्रह से दीश बीश पंद्रह से दीश और बीश से पंद्चिस यह फोर्पैं गलत होगा नहीं है, 10 चार को अट करके आया होगा बॉर्ड क्लास अभी निकालते हैं वीटा ये कितने को आया है, 1 2 3 में 23 ये कितने को अट करके आया है, 10 चार नो 15 से 20, 20 से 20, 25 से 30 उसके बाद 5 में 20 लिए 20 किसे एड करका है यह गलत होगे एक सेकेंड आखरी की तीने टिने तो बिटा यह एक टीस लिखेंगे लेकिन है यह आएगा और यह किसमें क्या क्या रहा है बीज से पच्चिस पच्चिस से तीस और तीज से पैथेज और लास्ट वन 24 कि यह एक एकर क्या रहा था तीन चार पांच तीन चार पांच दस से पंध्रह तो देखोगी नौ रएट दो तीन नहीं उसमम्हा है रही और तीन और एक मुद्धे की बात है वोड क्लासे बीज से पच्चिस इस इस और मोर्ड वहां पर बेटा सीधा अंसर आयाता था मौड का यहां पर मोड क्लास आई यह फरक है डिस्क्रीट और कॉंटेनिस तो बेटा मोड क्लास से होगा क्या समझना मोड क्लास से सारी वैल्लियों निकलेंगी जो फॉर्म लगाने है समझो 20-25 अगे मोड क्लास सुनना यह मोड क्लास है तो इसके सामने वाला क्या बनेगा f1 इसके ओपर वाला क्या बनेगा f0 और इसके नीचे वाला क्या बनेगा f2 और यहां पर हम लगाएंगे मोड का inspection method वाला एक formula z is equal to L1 plus F1 minus F0 upon 2 F1 minus F0 minus F2 into i तो यह है इसमें पहले पूरा method लगा grouping फिर वो inspection वाला formula लगना है low limit 20 है i5 है F1 F0 F2 देख लो एक बार भाईया दस चार उन्नो दस चार उन्नो यह है दस यह है चार बीस चार उन्नो तो यह कितना आजएगा बीस दस में से चार गए छे तेरा गए तो साथ इंटू पाँच तीस अपॉन साथ तो चार पॉइंट बीस तो चोदा छे जीरो छे जीरो पे आठ तो चोबिस पॉइंट अठाइस बाईस पॉइंट तीन गलत है बेटा हाँ चोबिस पॉइंट अठाइस है और नतेस भाईया मैं तो चैट पर आके पढ़ रही हैं अच्छे बात है फिलाल यह सब को हो गया बीटा देखो या दिखाओं यह थोड़ा से लिखते दो आठाइस चल्रा चार्ट भी डन भाईया चोबिस पॉइंट दो नूं और दन चार्ट वेज़ां क्यां कि अच्छे लिखना बेटा देखो किसी को कोई डाउट है तो बताओ मैंने जो ग्रूपिंग मेसेड कराया था वो सेंग डूपिंग मेसेड का यूज़ होगा कॉंटेग्यू से दिश में फिर जो इंस्पेक्शन मेसेड का फोर्मिला उसका भी यूज़ होगा क्यों कि आयो अपसो सबको समझ भी आगया अब हम एक कोश्चन दे दो भाई आज के लिए इतना ही हां बेटा एक कोश्चन क्या बच्चे कह रहे हैं अब हमें कोश्चन चाहिए और लेकिन वह हम घर से करेंगे नहीं करा रहा हैं तुम्हें पता है ठक गे भाईया तुम्हारे से पहले पता है तुम धगे तुम्हारे कितनी नहीं दे रहा है आप अभी के लिए घर के लिए यह दोनों कोश्चन होंवक में और बेटा यह सेम कोश्चन को ही रिपीट कर लेना प्रैक्टिस के लिए जो अभी हमने आज करा और बाकी लगबग तीनों कंसेप्ट होगे अब तो देखो कौन से करने है कुछ नहीं लिखा एक कोश्चन तो गुरुपेंट से करना ही करना है ओके बटा बाय आज करी इतना है